सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस यानी कि गर्दन का स्पॉन्डिलाइटिस, इसमें क्या खाना चाहिए ये समझना बहुत ज़रूरी है और कौन सी चीज़ें हमने अवॉइड करनी चाहिए, नहीं खानी चाहिए, क्योंकि खान पान से रिलेटेड सारी चीज़ें आप ही के हाथ में है। अगर आप ये बातें समझ जाओगे तो आपको अगर गर्दन से रिलेटेड तकलीफ़ है, गर्दन में पेन है, अकड़ाहट है, आपको गर्दन घुमाने में तकलीफ़ होती है, या फिर डॉक्टर ने एक्सरे निकालने के बाद में आपको डायग्नोज किया है कि आपको सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की समस्या है, तो इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं जो खानी ही चाहिए, यही हम इस वीडियो में समझने वाले हैं। और ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो आपने बिल्कुल नहीं खानी चाहिए वो भी इस वीडियो में समझेंगे, ताकि इस तकलीफ़ को दूर करने में सबसे बड़ा रोल आपका ही होगा, आपके खान पान का होगा। और इसीलिए इस वीडियो को ध्यान से देखिए, समझिए और जो चीज़ों के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ उनकी लिस्ट बनाइए और इन सभी चीज़ों को अपने डाइट में शामिल कीजिए, क्योंकि अगर इन चीज़ों को आप अपने डाइट में शामिल करोगे तो आपकी तकलीफ़ें कम हो जाएगी। तो चलिए जानते हैं सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस में डाइट प्लान आपका किस तरह से होना चाहिए। नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। अगर आपने अभी तक डॉक्टर टोंगसे होमिओपैथी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। अगर आपको गर्दन की तकलीफ है, जिसे हम कहते हैं सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस, आपको अकड़ाहट गर्दन में है, आप जब अपनी गर्दन घुमाते हैं तो आपको तकलीफ होती है, आपको गर्दन में दर्द रहता है, इस तरह की अगर समस्या आपको है, आपने एक्सरे निकलने के बाद में अगर सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस ये अगर डायग्नोसिस हुआ है तो इसमें क्या खाना चाहिए वो हम सबसे पहले समझते हैं। देखिए, सबसे ज़रूरी और महत्वपूर्ण चीज़ जो इसमें होती है वो होती है कैल्शियम रिच फूड। जी हाँ, जिसमें ज़्यादा कैल्शियम की मात्रा हो, ऐसी चीज़ें आपने खाने में रखनी ही चाहिए। तो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं? जैसे दूध है, दूध से बनी हुई हर चीज़, दही है, पनीर है, इनको आपने रेगुलरली खाना ही चाहिए। उसी के साथ आप बादाम ले सकते हैं, आप सोयाबीन टोफू खा सकते हैं, आप अंकुरित अनाज का सेवन भी कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों में ज़्यादा से ज़्यादा कैल्शियम होता है और कैल्शियम आपके बोन्स के लिए, आपके हड्डियों को मजबूत करने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है। और इसीलिए अगर आपको इन चीज़ों को खाने की आदत नहीं है तो आज से ही इस वीडियो को देखने के बाद इनकी लिस्ट बनाइए और खाने की आदत डालिए। दूसरी महत्वपूर्ण चीज़ है omega three fatty acid rich food. ऐसा फूड जिसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड ज़्यादा प्रमाण में होता है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड ये हमारे हड्डियों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्या करता है? ये दो बातें करता है। सबसे पहले तो दर्द कम करने में इसकी अहम भूमिका होती है। उसी के साथ साथ स्वेलिंग जो है, इन्फ्लामेशन जो आता है, सूजन आती है मनकों के ऊपर, उसे कम करने में भी ओमेगा थ्री फैटी एसिड बहुत ही महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है। और इसीलिए इन सब चीज़ों को आपने अपने खाने में इस्तेमाल करना ही चाहिए। क्या खाएंगे आप? आपने अखरोट रेगुलरली खाना चाहिए। आप प्लान बनाइए, डेली आप अखरोट खा सकते हैं। आप सोयाबीन का यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। उसी के साथ साथ अलसी के बीज, अलसी भी आपको खानी है। सालमन मछली भी आप खा सकते हैं। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं, आपको मछली चलती है तो आप सालमन मछली खाइए। आप वेजिटेरियन हैं तो आप केले खा सकते हैं। केले में भी ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है। इन सभी चीज़ों को याद रखिए क्योंकि ओमेगा थ्री फैटी एसिड बहुत इंपॉर्टेंट है। सो अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आपने सोयाबीन, अलसी, केले इनको अपने डाइट में शामिल करना ही चाहिए। और अगर आप मछली खा सकते हैं तो सालमन मछली आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। अब तीसरी बात याद रखिए, मैग्नीशियम रिच फूड। जैसे हमने ओमेगा थ्री का इंपॉर्टेंस देखा, वैसे ही मैग्नीशियम जिन चीज़ों में ज़्यादा है वो भी आपकी हड्डियों के ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए, बोन्स को और स्ट्रांग बनाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। सो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें मैग्नीशियम ज़्यादा होता है? तो इस लिस्ट में है काजू, बादाम, सोयाबीन, हरी पत्तेदार सब्जियां, अमरूद। इन सभी चीज़ों को आपने डाइट में शामिल करना ही चाहिए। अमरूद अगर आपको मिलते हैं तो आपने अमरूद का सेवन रेगुलरली करना चाहिए, आपने आदत लगानी चाहिए। उसी के साथ साथ सोयाबीन का इस्तेमाल तो आपको करना ही है। ग्रीन वेजिटेबल्स, हरी पत्तेदार सब्जियां बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी रेगुलरली अपने डाइट में इस्तेमाल कीजिए ताकि आपको मैग्नीशियम मिल सके। उसी तरह से ड्राई फ्रूट्स में काजू और बादाम, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप बादाम रात को भिगोइए, तीन से चार बादाम भिगोइए, सुबह रोज़ कंपलसरी आप खाइए। अगर आप ये तीन से चार महीने करते हैं तो आपको डेफिनेटली आपके गर्दन का जो दर्द है उसमें राहत महसूस होगी। चौथी इंपॉर्टेंट बात है विटामिन डी। जी हाँ, विटामिन डी पर्याप्त मात्रा में आपने लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। सो कौन-कौन सी चीज़ों में विटामिन डी ज़्यादा होता है? देखिए, सी फूड अगर आप खाते हैं तो सी फूड में बहुत ज़्यादा प्रमाण में विटामिन डी होता है। आप फिश भी खा सकते हैं, आप अंडे भी खा सकते हैं, अंडे में भी विटामिन डी होता है। उसी के साथ कॉड लीवर ऑयल का भी सेवन आप कर सकते हैं, इसकी कैप्सूल्स मिलती है जिसे हम कहते हैं मछली का तेल। ये भी आपके गर्दन के, आपके मनकों के हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है, तो इन चीज़ों का भी सेवन आप कर सकते हैं। विटामिन डी और किन-किन चीज़ों से मिलता है इसके ऊपर मेरा एक सेपरेट वीडियो है, उसे भी आप ज़रूर देखिए ताकि बहुत डिटेल में आपको ये सब चीज़ें समझ में आ जाए। पाँच नंबर की मुख्य बात याद रखिए, आपको ब्राउन राइस का सेवन करना चाहिए। सादा राइस अगर आप खाते हैं आपको रिप्लेस करना है, ब्राउन राइस खाइए। उसी के साथ याद रखिए आप कॉर्न खा सकते हैं, आप ओटमील का सेवन कर सकते हैं, इसमें हाई फाइबर्स होते हैं। सो हाई फाइबरस फूड अगर आप लेते हैं तो इससे भी आपका पेन, दर्द कम हो जाएगा, स्वेलिंग मनके के ऊपर अगर आई है तो भी कम हो जाएगी। सो इन सभी चीज़ों को अपने खाने में ज़रूर शामिल कीजिए। इनकी एक लिस्ट बनाइए, फिर से इस वीडियो को प्ले कीजिए, हर एक चीज़ को नोट डाउन कीजिए और अपने डाइट में शामिल कीजिए। क्योंकि बहुत बार क्या होता है, मैं जब भी पेशेंट से बात करता हूँ उनको समझ में तो आ जाता है, लेकिन वो घर में जाने के बाद में उन चीज़ों को खा नहीं पाते, क्योंकि रूटीन जो हमारी आदत होती है उसको तोड़ के नई चीज़ों को इंक्लूड करना कभी-कभी कठिन हो सकता है। तो लिस्ट बनाना है और इन सभी चीज़ों को अपने डाइट में शामिल करना है। अब इसी के साथ-साथ ज़रूरी होता है कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमने, अगर आपको सर्वाइकल पेन है, आपको मनकों की तकलीफ़ है, तो आपने नहीं खानी चाहिए। देखिए, एक नंबर पे है चीनी। जी हाँ, अगर आप चीनी का ज़्यादा सेवन करते हैं, आप बहुत मीठा खाते हैं, तो ये आपने तुरंत बंद करना चाहिए, कम कर देना चाहिए। आपका वज़न तो डेफिनेटली चीनी से बढ़ेगा ही बढ़ेगा, लेकिन सूजन कम करने वाले जो फैक्टर्स होते हैं उनको भी अवरोध करती है और जल्दी स्वेलिंग कम नहीं होती है, और इसीलिए आपको स्वीट चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए। अगर आप पेस्ट्री खाते हैं, अगर आप ज़्यादा मिठाइयाँ पसंद करते हैं, अगर आप कैंडी ज़्यादा खाते हैं, तो इनको बंद कर दीजिए। दूसरा फैक्टर है नमक। दोनों सफ़ेद चीज़ें हैं, एक तो चीनी बंद करना है, कम करना है, दूसरा है नमक। सो नमक को भी कम करना है। इससे क्या होगा, आपकी सूजन कम करने में हेल्प होगी, मदद होगी, और इसीलिए आपको नमक भी कम करना है। तीसरी चीज़ जो आपने बंद करनी है वो है हाई फैट फूड। सही सुना आपने, जिसमें ज़्यादा चर्बी है, जैसे पिज़्ज़ा हो गया, burgers, cheese, paneer, process food, इन सभी का सेवन आपने ना के बराबर करना है, एकदम कम कर देना है। अगर आपको हैबिट है, आपको आदत है इन सब चीज़ों को खाने की, तो याद रखिए इससे आपके जो मनकों की स्वेलिंग है वो बढ़ सकती है। तो इनको कम करना, बंद करना आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। चार नंबर पर है रेड मीट। अगर आप रेड मीट खाते हैं तो इसका भी सेवन कम मात्रा में आपने करना चाहिए या बिल्कुल भी आपको इसको टालना चाहिए, क्योंकि इसमें सूजन की वृद्धि करने वाले तत्व पाए जाते हैं जो आपके इन्फ्लामेशन की प्रोसेस को बढ़ा सकते हैं, स्वेलिंग की प्रोसेस को बढ़ा सकते हैं। पाँच नंबर पर है शराब और स्मोकिंग। जी हाँ, हम सबको पता है, लेकिन फिर भी अगर आपको ऐसी आदत है तो याद रखिए ये आपकी तकलीफ़ को बढ़ाने में अहम रोल प्ले करता है, इसीलिए आपको स्मोकिंग और ड्रिंकिंग बिल्कुल बंद करनी है। तो ध्यान रखिए, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की तकलीफ़ बिना पेन किलर खाए आप पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं, इससे दुरुस्त हो सकते हैं। और अगर आपकी उम्र कम है तो डेफिनेटली मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप होम्योपैथी की दवाइयाँ लीजिए। मेरे पास काफ़ी ऐसे पेशेंट्स हैं जो बहुत दिनों से परेशान थे। अगर आप कंप्यूटर पे ज़्यादा देर बैठने का काम करते हैं या आपका ऐसा कोई प्रोफेशन है जिससे आपके गर्दन पे तकलीफ़ होती है, या फिर आप हाउस वाइफ है और फिर भी आपको तकलीफ़ हो रही है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा होम्योपैथी लीजिए। आप अच्छे डॉक्टर को दिखा सकते हैं, आप मुझसे भी कंसल्टिंग कर सकते हैं, मैं आपसे बात करूंगा, आपको दवाई दूंगा। लेकिन याद रखिए, खुद के मन से दवाई नहीं लेना है। काफ़ी वीडियोज़ मैं देखता हूँ, उसमें बहुत सारी दवाइयों के नाम बताए जाते हैं। डॉक्टर्स ऐसे एक्सपर्ट्स होते हैं जो आपकी बीमारी को डायग्नोज करके उसके अकॉर्डिंगली ट्रीटमेंट देते हैं, न कि कोई कॉमन मेडिसिन दी जाती है। सो आपको इस बात को भी याद रखना है, खुद के दिल से कोई दवाई नहीं लेनी है। मेरा व्हाट्सएप नंबर मैंने नीचे दिया है, आप व्हाट्सएप कीजिए, आपकी तकलीफ़ के बारे में भी बताइए, और कुछ और आपको अगर पूछना है तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।